Welcome to Humanities Honour Hai. Please like, share and subscribe. Welcome back everybody. हमारा नेक्स्ट टॉपिक है working of the government. इस टॉपिक को हम पाटलिपुरम के एग्जाम्पल से समझेंगे। पाटलिपुरम में काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स थी, जैसे वहाँ वाटर शॉर्टेज थी, मतलब पानी की कमी थी, वहाँ पीने के लिए साफ पानी नहीं था, जिसकी वजह से वहाँ के लोगों को डायरिया हो रहा था। डायरिया ऐसी बीमारी है जिसमें आपको लूज मोशंस हो जाते हैं। डायरिया की वजह से पाटलिपुरम में काफ़ी सारे लोगों ने अपनी जान गंवा दी थी। तो गवर्नमेंट का सबसे पहला काम होता है हॉस्पिटल्स और स्कूल में विजिट करना। ऐसा करके गवर्नमेंट ये इंश्योर कर सकती है कि हॉस्पिटल में लोगों को अच्छा ट्रीटमेंट मिल रहा है और स्कूल्स में बच्चों को अच्छे से पढ़ाया जा रहा है। गवर्नमेंट उन फैमिलीज़ को भी विजिट करती है जिन्होंने डायरिया की वजह से अपने फैमिली मेम्बर्स को खोया है। इन फैमिलीज़ को गवर्नमेंट कंपनसेशन भी प्रोवाइड करती है। कंपनसेशन का मतलब होता है पैसे देकर थोड़ी सी हेल्प करना। पाटलिपुरम में government high level inquiry commission बिठाती है सो that Patalipuram में जो प्रॉब्लम्स हैं उन्हें अच्छे से स्टडी किया जा सके। प्रॉब्लम पता लगने के बाद गवर्नमेंट बनाएगी न्यू लॉज ताकि पाटलिपुरम में उन प्रॉब्लम्स को कंट्रोल किया जा सके। कई बार गवर्नमेंट press conference भी कराती है जिसमें गवर्नमेंट न्यूज़ रिपोर्टर, जर्नलिस्ट को ये बताती है कि हमने इन प्रॉब्लम को कंट्रोल में करने के लिए ये स्टेप्स उठाए हैं, हमने ये लॉज बनाए हैं। press conference का मतलब होता है एक ऐसी मीटिंग जिसमें जर्नलिस्ट और न्यूज़ रिपोर्टर्स को बुलाया जाता है। फिर ये जर्नलिस्ट गवर्नमेंट से काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछते हैं। फिर ये जर्नलिस्ट उस मीटिंग की एक रिपोर्ट बनाकर न्यूज़पेपर में प्रिंट करवाते हैं ताकि हर एक सिटीजन को पता लगे कि उस press conference में क्या हुआ था। बुक में आपको ब्रॉडली गवर्नमेंट के ये पांच काम बताए गए हैं। I hope आपको ये पांचों पॉइंट क्लियर हैं। अब क्वेश्चन आता है कि अगर गवर्नमेंट अपना काम अच्छे से नहीं कर रही है तो क्या स्टेप्स उठाए जा सकते हैं। नंबर वन, लेजिस्लेटिव असेंबली में ओपोजिशन क्वेश्चंस उठा सकती है कि रूलिंग पार्टी इस प्रॉब्लम को कंट्रोल में लाने के लिए क्या स्टेप्स उठा रही है। इवन न्यूज़ चैनल्स वाले भी क्वेश्चंस उठा सकते हैं कि गवर्नमेंट अपना काम प्रॉपरली क्यों नहीं कर रही है। कई बार जब सिटीजन गवर्नमेंट के काम से सेटिस्फाइड नहीं होते हैं तो वो स्ट्राइक पर बैठ जाते हैं, मतलब हड़ताल करने लगते हैं। चलो सब अपनी नोटबुक्स निकालो।
पानी पी लूं? हाँ हाँ हाँ। ओके, सो अभी हम पढ़ेंगे। बेटा आप बाहर जाके खांस लो। ओके, फीलिंग बेटर? सो ये क्या हो रहा है बेटा आपको? पंद्रह दस मिनट के लिए बाहर चले जाओ, जब ये खांसी खत्म हो जाए ना तब क्लास में आ जाना, ठीक है? सो बच्चों, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है अ wallpaper project. ये इसके नाम से ही क्लियर है कि इस प्रोजेक्ट को हमें एक पेपर पे बनाना है और जब ये प्रोजेक्ट रेडी हो जाएगा तो इसे हम वॉल पर चिपका सकते हैं और इसीलिए इसे कहा जाता है wallpaper project. इस एक्टिविटी की हेल्प से आप किसी भी टॉपिक पर एक रिसर्च कर सकते हो। सबसे पहले जिस टॉपिक के ऊपर आपको ये प्रोजेक्ट बनाना है वो टॉपिक टीचर एक्सप्लेन करेगा। फिर आपको उस टॉपिक से रिलेटेड काफ़ी सारा मटेरियल पढ़ना पड़ेगा। फिर इतना सब कुछ पढ़ने के बाद आपको उस टॉपिक से रिलेटेड जो बात भी समझ में आई है वो आप poem, stories, articles, case study के थ्रू रिप्रेजेंट कर सकते हो। फिर जो जो पोयम, जो जो स्टोरी, जो जो आर्टिकल, जो केस स्टडीज़ आपके ग्रुप मेंबर्स ने लिखी हैं उन्हें आप एक चार्ट पेपर के ऊपर पेस्ट करोगे और ये आपका wallpaper project हो गया है रेडी। तो इसी के साथ ये चैप्टर होता है ख़त्म। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। तब तक के लिए keep studying, keep working hard. Tata, bye bye.